hello doston, आज हम बनाने जा रहे हैं potato cheese balls, Jise banana बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये इतना ज़्यादा yummy लगता है खाने में कि अगर आपने एक बार इसे बना करके खा लिया तो आप इसे हमेशा ही ऐसे ही बना के खाना पसंद करेंगे। जी हाँ दोस्तों, टेस्टी सा और yummy सा recipe आज हम बनाने वाले हैं। पर उससे पहले हेलो एवरीवन, मैं हूं Mamta, evergreen foods with Mamta में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूं। अगर आप भी pizza खाने के शौकीन हैं तो इस recipe को आप एक बार ट्राई करके देख सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगी। चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर तीन उबले हुए आलू लिए हैं और इसे अच्छे से जो है मैश कर लिया है। आलू के बड़े टुकड़े इसमें बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। अब यहाँ पर हम 50 ग्राम के लगभग जो है पनीर हम ले लेंगे और इसे भी हम इसमें डाल देंगे। इसे मैंने जो है कद्दूकस से जो है थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है। अब दो चम्मच के करीब यहाँ पर ब्राउन ब्रेड डालेंगे। इसका हमने पाउडर बना करके दो ब्रेड को मैंने यहाँ पर मिक्सी में डाल करके पाउडर बना करके रख लिया था, उसमें से ही दो चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे, थोड़ा सा ऑर्गेनो डालेंगे, आधा छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर चाट मसाला ऐड करेंगे। इसकी जगह पर आप आमचूर का पाउडर भी यहाँ पर डाल सकते हैं। दो हरी मिर्च बारीक काट के डाल देंगे और थोड़ा सा जो है हरी धनिया की पत्ती यहाँ पर डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आता है इस recipe में, इसे ज़रूर डालिएगा। और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे या फिर एक छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर नमक ऐड करेंगे। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर यहाँ पर डाल देंगे। अब इन सबको हम क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है, सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पर देखिए जो है मैंने इसे मिला करके रख लिया था। और अब हम क्या करेंगे, एक कटोरी लेंगे और उसमें दो से तीन चम्मच के करीब यहाँ पर मैदा डालेंगे। मैदे के साथ साथ जितना हमने मैदा डाला है उतना ही हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर भी ले लेंगे। अगर आपके पास दोनों में से एक चीज़ नहीं है तो आप एक चीज़ भी यहाँ पर ले सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर दोनों चीज़ें थी तो मैंने यहाँ पर दोनों ही चीज़ों को बराबर मात्रा में ले लिया है। अब पानी डाल करके इसका हम एक घोल तैयार करेंगे। घोल को बहुत ज़्यादा ना ही पतला रखना है ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है। इतना हमें रखना है कि जो हमारे चम्मच है देखिए उसके ऊपर इस तरीके से कोट हो जा रहा है, बस इतना ही गाढ़ा हमें इसे रखना है। अब यहाँ पर मैंने जो है ब्राउन ब्रेड को जो है मिक्सी में डाल करके चला लिया था, इसका पाउडर बना लिया है। बहुत ही ईज़िली ये जो है पाउडर बन जाते हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इस आलू के मिश्रण को यहाँ पर ले लेंगे और हाथों से मैश करते हुए इसकी छोटी-छोटी जो है गोलियाँ बना लेंगे। देखिए जितने भी बॉल एक साथ में बन जाए आप पहले इसका जो है बॉल बना करके रख लीजिए। देखिए यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे बॉल जो है सारे ही बॉल यहाँ पर बना करके तैयार कर लिए हैं। करीब 10 से 11 बॉल यहाँ पर बन गए थे आराम से। और यहाँ पर मैंने जो है क्यूब वाले जो है चीज़ लिए हैं और इसे चार भागों में बांट लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर मोज़रेला चीज़ भी ले सकते हैं, उससे काफ़ी अच्छे जो है ये आपके चीज़ बॉल जो है बन करके तैयार होंगे।
यहाँ पर देखिए मैंने सभी चीज़ को काट लिया है अच्छे से। अब एक बॉल उठा लेंगे हाथों में, इस तरीके से घुमा लेना है और ऐसे थोड़ा सा दबाएँगे, प्रेस करेंगे। प्रेस करते हुए इस तरीके से हमें दबा लेना है अच्छे से। अब इसके अंदर हम जो है चीज़ का ये क्यूब रख देंगे और इसे अच्छे से हाथों से दबा दबा करके इसे राउंड शेप दे देंगे। आलू जो है बहुत ही मतलब अच्छे होते हैं, एकदम सॉफ्ट होते हैं, तो ये किसी भी शेप में बहुत ही जल्दी जो है वो हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी इनका जो है शेप बन जाता है। अब देखिए एकदम चिकना सा बॉल तैयार कर लेना है, बिल्कुल भी इसमें क्रैक नहीं होने चाहिए। यहाँ पर देखिए हमारे हमारे जो बॉल हैं वो बन गए हैं। अब दूसरा भी मैं आपको बना करके दिखा देती हूँ। देखिए इसे भी उसी तरीके से हमें कर देना है और अंदर चीज़ रखते हुए इसे चारों तरफ से इसे पैक करते जाना है और एक गोल पहले हमें लड्डू जैसा इसे बना लेना है। उसके बाद इसको हम हाथों से इस तरीके से घुमा करके चिकना कर लेंगे। एकदम इसे चिकनी बॉल हमें बना लेनी है। और यहाँ पर देखिए मैंने सारे बॉल्स को जो है बना करके रख लिया है। बॉल हमारे तैयार हो गए हैं और यहाँ पर ब्रेड क्रम भी हमारा तैयार है और इसका पेस्ट भी तैयार हो गया है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम जो है इसे चला लेते हैं, एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे और घोल को, और यहाँ पर बॉल उठाएँगे और इसे हम इसके अंदर डाल देंगे। चम्मच की मदद से हम इसे इस तरीके से घुमाते हुए चारों तरफ से इसे कोट कर लेंगे और एक आप कांटे का चम्मच ले लीजिए और उससे इस बॉल को उठा करके अपने ब्रेड क्रम में डाल दीजिए। और हाथों का देखिए बिल्कुल भी यूज़ यहाँ नहीं करना है, हाथ पे बिल्कुल भी नहीं लगेंगे। इस तरीके से आप घुमा करके बाउल को और अपने जो हमारे जो वो cheese balls हैं उसे अच्छे से कोट कर सकते हैं। अब इसी तरीके से दूसरा भी हम कोट कर लेंगे और पहले इसके अंदर डाल देंगे पेस्ट में, उसके बाद हम इसे जो है अपने ब्रेड में इसे डाल देंगे। काफ़ी easy recipe है दोस्तों, काफ़ी जल्दी ये बन भी जाती है और बहुत ही ज़्यादा yummy और Testy भी लगती है ये खाने में। और एक जो होता है कि ये जो आलू होते हैं उसके अंदर हम चीज़ डाल करके मिक्स करके चीज़ को तब हम बॉल बनाते हैं, तो वो बॉल्स जो है तो काफ़ी रिस्की होते हैं बनाते टाइम, वो काफ़ी जल्दी जो है फटने लगते हैं। अगर आप इसे इस तरीके से बनाएंगे तो ये बॉल फटने के बाद भी चीज़ इसमें से बाहर बिल्कुल भी नहीं आएंगे और ये चीज़ी बॉल भी हमारे बहुत ही जो है अच्छे से बन करके तैयार भी हो जाएंगे। आप चाहे तो इस तरीके से हाथों से थोड़ा सा इसे प्रेस कर सकते हैं, जिससे जो इसका जो ब्रेड है, एक्स्ट्रा ब्रेड है, वो दब जाए अच्छे से और जितना लगना होगा वो लग जाएगा, बाकी जो है उसमें से निकल जाएंगे। दबाने से क्या होता है कि जो ब्रेड है वो अच्छे से जो है उसमें चिपक जाते हैं। बस इसी तरीके से हमें प्रेस करके सारे बॉल्स को यहाँ रख लेना है। आप इसे थोड़ी देर के लिए जो है चाहे तो फ्रिज में भी रख सकते हैं पाँच मिनट के लिए, इसे सेट होने के लिए। उसके बाद आप इसे फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब इसके बाद मैंने इसे निकाल करके फ्राई किया है। एकदम तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए और फिर उसे मीडियम से लो फ्लेम में इसे हमें धीरे-धीरे से पकाते रहना है। ज़्यादा तेज़ गरम तेल में अगर आप इसे डाल देंगे तो ये ऊपर से बहुत ही जल्दी से जो है लाल हो जाएंगे और अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो है बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं, बहुत ही जल्दी जो है फ्राई भी हो जाते हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे। दोस्तों अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।
और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगती है। देखिए यहाँ पर ये फ्राई हो गए हैं, अब इसे भी हम निकाल लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा yummy और टेस्टी बने हैं ये। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे मेरी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको देखने को मिलती रहे। बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.